ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, Fighter जो Box Office पर बहुत ही ज़्यादा खराब परफॉर्मेंस कर रही है, उस कारण से इंडस्ट्री के अंदर, Bollywood के अंदर बहुत ज़्यादा चिंता व्यक्त की जा रही है। कई सारे ट्रेड एनालिस्ट, इन्फ्लुएंसर्स वगैरह इस बारे में ट्वीट कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं। उनमें से कुछ ट्वीट्स और पोस्ट आपने भी सोशल मीडिया पर देखे ही होंगे। हालांकि मुझे यही समझ में नहीं आ रहा कि इस पर चिंता क्यों व्यक्त की जा रही है, <laughs> क्योंकि जिस प्रकार का कंटेंट था, जिस प्रकार की फिल्म थी, तो ये तो होना ही था। और इस बार वैसे हमने वो कॉरपोरेट बुकिंग या फिर बड़े-बड़े ब्रांड्स आकर के फिल्म के टिकट्स परचेस कर रहे हो कि पचास हज़ार टिकट्स, एक लाख टिकट्स बुक कर लिए, वो सब भी इस बार हमने देखा नहीं। और ऊपर से फिल्म कितनी ज़्यादा वाहियात थी वो तो रिव्यू में हमने चर्चा की ही थी, परंतु फिर भी इंडस्ट्री के अंदर चिंता व्यक्त की जा रही है। तो उस पर मेरे तो विचार हालांकि पूरी तरीके से अलग है, परंतु ये चिंता किस प्रकार से व्यक्त की जा रही है थोड़ा सा मैं वो आपको पढ़कर बताता हूँ। देखिए, मेरी बातें हो सकता है कि किसी किसी को कड़वी लगेंगी, परंतु जो सच में इंडस्ट्री के हितैषी होंगे ना, उनको ये बातें ध्यान से सुनने की आवश्यकता है, अगर सच में वे इंडस्ट्री का हित चाहते हैं तो। हालांकि मुझे लगता नहीं कि Bollywood खुद ही अपना हित चाहता है, वो तो अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने का ही काम कर रहा है। उन्हें लगता है कि ऑडियंस को कुछ समझ ही नहीं है, हम तो बस ऐसे ही उनको घुमा देंगे। ऐसा नहीं होता है। हाँ, वो पहले वाला समय चला गया जब narrative, puppet media, puppet critics सब कुछ इंडस्ट्री के हाथ में था। अभी सोशल मीडिया पर सामान्य जनता जुड़ चुकी है पिछले पाँच छः वर्षों में, और अभी वो ऐसा पॉसिबल नहीं है। चलिए वो, वो बाद में हम चर्चा करते हैं। चिंता कैसे व्यक्त की जा रही है वो थोड़ा सा मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। तरण आदर्श, उन्होंने Fighter के खराब परफॉर्मेंस को लेकर एक पोस्ट की है। Fighter shocks India, rocks overseas. The under performance of Fighter has sent shock waves within industry. Imagine the film ticks all the boxes, right from star names and directors' credentials to tremendous critical acclaim and positive audience feedback, yet the dwindling numbers in India are complete shocker. तो उन्होंने लिखा है कि Fighter का जो खराब परफॉर्मेंस है उसने इंडस्ट्री को अंदर से एक अच्छा खासा तगड़ा झटका दिया है। इमेजिन करिए कि फिल्म, जो फिल्म सभी सही बॉक्सेस को टिक करती हो, जैसे कि बड़े एक्टर का नाम है, स्टार है बड़ा, आ, एक बड़े <laughs> जो भी मतलब उन अच्छा डायरेक्टर माना जाता है Siddharth Anand को इंडस्ट्री में, जो भी है, तो डायरेक्टर का नाम जुड़ा हुआ है बड़े, और ट्रिमेंडस क्रिटिकल अक्लेम। अब कौन सा ट्रिमेंडस क्रिटिकल अक्लेम? अगर इंडस्ट्री अपने आ, कुछ जो पपेट क्रिटिक्स वगैरह उनके अच्छे रिव्यूज़ को ये क्रिटिकल अक्लेम कहते हैं तो भाई आ, मुझे तो नहीं पता। आ, पर चलिए, tremendous critical acclaim and positive audience feedback. Positive audience feedback, कौन सी ऑडियंस का इन्होंने पॉजिटिव फीडबैक देख लिया? वो जो साउथ दिल्ली, साउथ बॉम्बे, वो उस वहाँ की कुछ ऐसी गिनी चुनी ऑडियंस के फीडबैक को पॉजिटिव कह रहे हैं। कभी सामान्य जनता के साथ में चर्चा करके देखी, इस फिल्म को देखने के बाद में लोग क्या बातें कर रहे हैं? जो बातें मैंने रिव्यू में कही वही सेम बातें आपको सामान्य जनता में देखने को मिल जाएंगी। भले ही लोग जा, अब वो कोई खुलकर आकर तो बोल, पर लोग समझते हैं ये बातें, अपनी काल्पनिक दुनिया से Bollywood को बाहर निकलने की आवश्यकता है। चलिए, हाँ, तो आगे लिखा है कि to face a setback at the very start of the year is indeed worrisome. वर्ष की शुरुआत में ही इस प्रकार का सेटबैक मिलना या ये खराब जो परफॉर्मेंस इतनी बड़ी फिल्म को, वो चिंताजनक है, ऐसा उन्होंने लिखा है। इसके अलावा कुछ और बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर उनके एक ट्वीट वगैरह भी मैंने देखा कि भाई हम सभी जानते हैं अंदर से कि Fighter अच्छी फिल्म है, पर अभी टॉक्सिसिटी के कारण बकवास बोल लो, आ, फिर ओटीटी पर आएगी तब इसको मास्टरपीस, कल्ट वगैरह, कल्ट क्लासिक वगैरह ऐसा बोलना। चलिए ये भी ठीक है। देखिए मेरे मन में किसी के भी, किसी के लिए भी दुर्भाव नहीं है और हो सकता है कि वे बिल्कुल हृदय से ये बातें बोल रहे हो, ट्रेड एनालिस्ट या इन्फ्लुएंसर जो भी है वो सब, किसी के भी प्रति मेरे मन में कोई दुर्भाव नहीं है, परंतु आ, कुछ बातें जो भले ही कड़वी लगे पर वो बोलना आवश्यक है, ठीक है ना। सबसे पहली बात, जो बात कही गई कि सारे सही बॉक्सेस को ये फिल्म टिक करती है, कौन से सही बॉक्सेस को फिल्म ने टिक किया, कौन से सही बॉक्सेस को? मैंने जितना फिल्म को देखा, शायद मैंने कोई अलग फिल्म देख ली पता नहीं, मैंने जितना फिल्म को देखा और समझा, ये फिल्म सभी रॉन्ग बॉक्सेस को टिक करती है। हाँ, सभी गलत बातें ही मुझे कम से कम पूरी फिल्म में दिखाई दी। कौन सी गलत बातें? सबसे पहले तो राष्ट्रवाद का दिखावटी मुखौटा, लोग समझते हैं वो बातें। उसके बाद जो राष्ट्रवाद से भरे हुए डायलॉग्स हैं उनको इंटेंशनली फनी वे में जिस प्रकार से बुलवाया गया था। देखिए फिल्म ओवर द टॉप होना वो एक अलग बात होती है, गदर टू ओवर द टॉप थी, टेक्निकली भी अच्छी बनी हुई नहीं थी, परंतु उसके पीछे के इंटेंशंस अच्छे थे, जो इंटेंश सही भावनाएं, सही इंटेंशंस, उसके पीछे के इमोशंस वो हमारे हृदय तक पहुंच रही थी। भले ही टेक्निकली फिल्म वेल मेड नहीं थी, परंतु यहाँ पर फिल्म टेक्निकली वेल मेड है, परंतु वो डायलॉग सुनते समय अंदर पता चलता है कि भाई ये तो इंटेंशनली जैसे मजाक उड़ाने के उद्देश्य से फनी बनाया गया है जानबूझकर, जैसे कि ऐसा ही अंदर से फील होता है। क्या था वो वो मजाकिया डायलॉग्स फिल्म में? हाँ, तो हाँ, राष्ट्रवाद का दिखावटी मुखौटा, उसके बाद में वो राष्ट्रवादी जो डायलॉग्स थे वो जिस प्रकार के इंटेंशनली फनी लग रहे थे फिल्म में, ये भी गलत बात ही मुझे लगी। उसके बाद में जो डायरेक्टर का ज़बरदस्ती का बार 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 बैलेंसिंग करना, हाँ, ज़बरदस्ती का सेकुलरिज्म का ज्ञान, ये अति हो गया था फिल्म में, इतना अति हो गया था कि वो क्रिंज लग रहा था फिल्म में देखते समय। ठीक है, आपने कोई इक्का दुक्का सबप्लॉट डाल दिया, इक्का दुक्का कैरेक्टर, ठीक है, वो समझ, आप बार बार पूरी फिल्म में वही कर रहे हो, हुँ? और आप ये सोचेंगे कि दर्शकों की बातें समझ में नहीं आती, हम बस बाहर से चिल्ला चोट कर देंगे, दिखावटी राष्ट्रवाद का मुखौटा ओढ़ लेंगे और लोग तो है ही बेवकूफ़ बन जाएंगे, हम तो ऐसे घुमा देंगे जनता को। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। इंडस्ट्री अभी भी अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रही है। अगर इंडस्ट्री को ऐसा लगता है कि वो अपने ही ग्राहकों को, अपने ही कस्टमर्स को बेवकूफ़ बना लेगी, मूर्ख बना लेगी, तो प्लीज़ नींद से जागिए, नींद से जागिए।
उसके बाद में आ, गलत वो जो ज़बरदस्ती का इनका कुछ फेमिनिज्म का एजेंडा वगैरह चल रहा था, दरिंदे पेरेंट्स पर कुतर देते हैं, समाज सपने कुचल देता है वगैरह वगैरह, मतलब ये सब आपको फिल्म में अपना एक्टिविज्म चलाना था। बाकी भी कुछ बातें मैंने हमारे रिव्यू में की हुई है। तो मेरे दृष्टि में तो भाई सारे रॉन्ग बॉक्सेस को ही फिल्म ने टिक किया था, सब कुछ मेरे कहीं से भी कोई एक सिंगल बात भी सही दिख नहीं रही थी। बस हाँ, विजुअल्स अच्छे थे, हाँ, जो एरियल एक्शन सीक्वेंसेस है, Fighter प्लेन्स है, वो अगर किसी को इधर उधर उड़ते हुए देखना है <laughs> पैसे खर्च करके तो ठीक है, पर क्या लोगों को इतनी समझ नहीं है कि वो अपने दिमाग पर ताला लगाकर बस इधर उधर Fighter प्लेन्स उड़ रहे हैं वो देखने के लिए जाएंगे? लोगों ने देखा हुआ है भाई, बहुत सारी बातें देखी हुई है, हॉलीवुड की फिल्में देखी हुई है। वो बस आपके इधर उधर उड़ते हुए प्लेन्स को देखने के लिए थिएटर में जाएंगे क्या, अगर उनके पीछे कोई इमोशंस ही ना हो, कोई भावना ही नहीं हो? फिल्म कहीं से भी हमारे अंदर वो राष्ट्रवाद की भावना जगाती ही नहीं है, एक सिंगल सेकंड के लिए भी कहीं पर वो राष्ट्रवाद की भावना फिल्म नहीं जगाती। हम्म उल्टा वो जबरदस्ती का बैलेंसिंग वगैरह और बाकी वो जो इंटेंशनली फनी डायलॉग्स जो लग रहे थे फिल्म में, उसके बाद भी फिल्म चली गई ऐसा इंडस्ट्री को लगता है। और मुझे नहीं लगता कि ये कुछ गलती से बन गया हो। कहानियां ऐसे आकाश से तो नहीं टपकी थी ना, Siddharth Anand उनके सामने जिसने भी कहानियां डायलॉग्स लिखी है, ऐसे आकाश से तो कैरेक्टर्स या कहानियां नहीं टपकी थी ना, पूरा सोच समझ कर ही ये कैरेक्टर्स, ये कहानियां, ये सारी बातें जो लिखी गई थी। हुँ? आतंकवादी जो दिखाया है जिसकी एक आंख लाल लाल है, पाकिस्तानी आतंकी है, पर बताया है कि भाई उसने उनकी religious बुक ही नहीं पढ़ी है, ये सब इस प्रकार के डायलॉग्स बीच में डालना, ये लोगों को समझ में नहीं आता। हम्म और कहीं से भी वो इमोशंस थे ही नहीं ना भाई, वो भावना थी ही नहीं राष्ट्रवाद की, कहीं पर भी फिल्म जगाती ही नहीं है, उल्टा क्रिंज फील हो रहा था वो सब कुछ देखने के बाद में। तो मेरे दृष्टि में तो सारे रॉन्ग बॉक्सेस को ही टिक किया था, या जो भी सब कुछ गलत ही मुझे कम से कम लगा। दूसरी बात, इंडस्ट्री को अगर सच में अपना हित चाहना है तो सबसे पहले तो जो एलिट क्रिटिक्स जिस कंटेंट को अच्छा कहते हैं ना, सबसे पहले वो बनाना बंद कर दो। हाँ, क्योंकि एलिट क्रिटिक्स को तो बस अपना वोक एक्टिविज्म देखना है हर फिल्म में। हाँ, दरिंदे पेरेंट्स, दरिंदा समाज, हाँ, हम इस देश की सभ्यता संस्कृति कितनी ज़्यादा रिग्रेसिव है, ऑर्थोडॉक्स है, पिछड़ी हुई है, इसको तो हमें उखाड़ फेंकना है, सिस्टम को उखाड़ फेंकना है, पाकिस्तान प्रेम, लाल आतंकवादियों को जस्टिफाई करना, इलीगल इमिग्रेंट्स के प्रति सिंपैथी पैदा करना, ये सारे एजेंडाज होने चाहिए। और ऐसे कंटेंट को एलिट क्रिटिक्स जो अच्छा कहते हैं और उसको देख करके अगर इंडस्ट्री खुश हो जाती है और उसको क्रिटिकल क्रिटिकली अक्लेम मूवी कहती है, तो भाई प्लीज़ नींद से जागिए। ऐसे क्रिटिक्स ही आपकी इंडस्ट्री का सबसे ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं। हालांकि क्रिटिक्स की भी गलती नहीं है, क्योंकि आ, इन, वो क्रिटिक्स भी तो इंडस्ट्री की ही आवाज़ बोल रहे हैं ना, इंडस्ट्री की ही बोली बोल रहे हैं ना, इंडस्ट्री का ही माइंडसेट वैसा है, वो जगना ही नहीं चाहते। उन्हें लगता है कि लोग अभी भी बस ऐसे ही हम घुमा लेंगे लोगों को। ये हो जाता था पाँच छः सात वर्ष पहले तक हो जाता था। जैसे कि राजी जैसी फिल्म जब रिलीज हुई थी, उसको ज़बरदस्ती किस प्रकार से मास्टरपीस दिखा दिया था, राजी जैसी घटिया घिनौनी फिल्म को, हाँ, प्रोपेगेंडा फिल्म राजी।
उस समय पूरे यूट्यूब पर केवल मैंने उसके प्रोपेगेंडा को सबके सामने रखा था। अभी भी देख लीजिए मेरा राजी का रिव्यू, उस समय भी काफ़ी विरोध हुआ था मेरा, परंतु मैंने वो बातें तब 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 बताई थी। अभी इंडस्ट्री के लिए संभव नहीं है कि वो बस ऐसे ही कुछ पपेट क्रिटिक्स और पपेट मीडिया को लेकर के किसी फिल्म को मास्टरपीस दिखा दे, ऐसा नहीं होता। प्लीज़ अपने उस माइंडसेट से बाहर निकलिए, जगिए, अपनी काल्पनिक दुनिया से बाहर निकलिए। लोग ये बातें सब समझते हैं। और अगर इंडस्ट्री अभी भी ये सोचती कि भाई हम तो बस ऐसे ही ऐसे कैरेक्टर्स लिखेंगे, ऐसी कहानियाँ लिखेंगे कि भाई राष्ट्रवाद का मुखौटा ओढ़कर उसकी आड़ में हम अपने सारे एक्टिविज्म, सारे एजेंडाज थोप देंगे दर्शकों पर, ऐसा नहीं होता है। दर्शक सब बातें समझते हैं। बाकी Collection की जाते जाते थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। पहले दिन फिल्म ने बाईस करोड़ का Collection किया था, बाईस करोड़ पचास लाख। उस, उसके बाद दूसरे दिन उनतालीस करोड़ पचास लाख। शनिवार को ड्रॉप लिया बहुत बड़ा फिल्म ने, सत्ताईस करोड़ पचास लाख। फिर रविवार को भी लगभग उतना ही, उनतीस करोड़ पचास लाख का। मतलब सोचिए, शनिवार रविवार को तो Collection बढ़ना चाहिए था ना, छुट्टी के दिन थे, Collection तो बढ़ना चाहिए था, पर वो तो दिखाई नहीं दिया। उल्टा बहुत बड़ा ड्रॉप लिया रविवार को, शनिवार और रविवार को। और उसके बाद में सोमवार को तो फिल्म ने डायरेक्टली लगभग बहत्तर पॉइंट फोर, मतलब लगभग मोटा मोटी पचहत्तर परसेंट का ड्रॉप फिल्म ने लिया सोमवार को। आठ करोड़ का केवल Collection किया। मंगलवार को और साढ़े सात करोड़ का, और आज तो पाँच करोड़ के आसपास का कुछ शायद होगा Collection, ऐसा बताया जा रहा है। और ये भी तब जब इंडस्ट्री के जो बड़े बड़े क्रिटिक्स है वो सब रब जब बस पॉजिटिव रिव्यूज़ वगैरह, उसके बाद भी ये हो सकता है कि सेकंड वीकेंड में Fighter ठीक ठाक Collection कर ले, Collection फिल्म का बढ़ जाए। परंतु देखिए सामने कोई कंपटीशन ही नहीं है, कोई बड़ा क्लैश ही नहीं है, दूसरी कोई बड़ी फिल्म रिलीज भी नहीं हो रही, तो दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है जनता के पास में। तो ठीक है, थोड़ा बहुत Collection बढ़ भी जाएगा वीकेंड पर, परंतु उस Collection को देख करके अगर इंडस्ट्री को खुश होना है और फिर यही दिखावटी राष्ट्रवाद का मुखौटा ओढ़ी हुई फिल्में बनानी है, तो भाई उसमें फिर Bollywood की ही इच्छा। और इसी के अगेंस्ट आप गदर टू के समय याद करिए, द कश्मीर फाइल्स के समय याद करिए, द केरला स्टोरी के समय याद करिए, इंडस्ट्री तो चुप थी, परंतु फिर भी वीक डेज पर भी सारे शोज हाउसफुल जा रहे थे, सारे शोज फास्ट फिलिंग थे। दो हफ्ते तक हमने ट्रैक किया था, याद करिए गदर टू को, द कश्मीर फाइल्स को, द केरला स्टोरी को। और उस समय कोई कॉर्पोरेट बुकिंग नहीं थी, कोई बड़े बड़े ब्रांड्स आकर के उसके टिकट्स परचेस नहीं कर रहे थे। वो जनता का प्रेम था। और जनता को, अपने ही ग्राहकों को, अपने ही कस्टमर्स को मूर्ख समझना बंद करना होगा Bollywood को, तभी कुछ हो सकता है। परंतु वो तो होते हुए दिख नहीं रहा। इंडस्ट्री तो जैसे इंटेंशनली राष्ट्रवाद का मजाक उड़ाने वाली फिल्में बनाई बनाते हुए हम देख रहे हैं।
कैसे देख लीजिए, मैंने अभी दो दिन पहले video डाला था, 2019 के बाद में मैंने लगभग 15 फिल्मों के नाम दिए हैं, एक दो फिल्मों के तो नाम मुझसे छूट भी गए थे। लगभग 15 फिल्मों के मैंने नाम दिए हुए हैं जिनमें इंटेंशनली राष्ट्रवाद का जैसे मजाक उड़ाया गया हो, यही हमें लगता है। हुँ? तो ये दिखावे का राष्ट्रवाद नहीं चलेगा। एक और बात जो मैंने वो BMCM जो भी थी, बड़े मियाँ छोटे मियाँ, उसके टीजर के रिव्यू में मैंने जो बात कही थी ना कि पहले तो इंडस्ट्री अपना सारा वोक प्रोपेगेंडा कंटेंट ही बना रही थी लगभग 2004 से 14 के बीच में, हाँ, सारा घिनौना प्रोपेगेंडा कंटेंट इन लोगों ने बनाया। पर उसके बाद में अभी 2014 के बाद में देश में जो राष्ट्रवाद की लहर है, तो मेन स्ट्रीम कंटेंट में खुलकर ही अपना प्रोपेगेंडा स्प्रेड नहीं कर पा रहे। तो अब इनको अपने आप को दिखावटी ही सही पर राष्ट्रवादी दिखाना है, वो भावना तो होनी चाहिए ना राष्ट्रवाद की, तभी तो वो सही तरीके से अपने आप को अब उस भावना को प्रस्तुत भी करेंगे। पर वो भावना है नहीं और दिखावटी बस राष्ट्रवाद अगर प्रस्तुत करना है तो उसके बाद में ऐसा ही, वो जो मैंने पंद्रह फिल्मों के नाम बताए ना, फिर वो वैसा ही कंटेंट बनता है, मजाक। दिखाना तो है राष्ट्रवादी कंटेंट, या अपने आप को राष्ट्रवादी दिखाना है क्योंकि वो ऑडियंस को खींचना है अपनी तरफ, परंतु भावना ही नहीं डाल पा रहे, उल्टा मजाक ही बन जा रहा है बार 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 बार, वो हम लगातार देख रहे हैं। बाकी हाँ, प्रोपेगेंडा कंटेंट बनवा लो इनसे, वहाँ पर इनका दिमाग बहुत चलता है। फिर कैसे कैरेक्टर्स लिखने हैं, किस कैरेक्टर से क्या बुलवाना है, कहाँ पर कौन सा डायलॉग डालना है, कहाँ पर कौन सा सबप्लॉट डालना है, वो दिमाग, वहाँ उनका दिमाग बहुत चलता है। चलने दीजिए, ठीक है, अच्छी बात है। इंडस्ट्री अगर सच में अपना हित चाहती है तो मैंने जो बातें बताई उस पर उन्हें सोचना चाहिए। अगर सच में वे अपना हित चाहते हैं तो, अगर नहीं चाहते हैं तो ठीक है, जो चल रहा है वो अच्छी बात है। इंडस्ट्री को अगर इसमें मज़ा आ रहा है तो ठीक है। बाकी दोस्तों आ, मैंने जो बातें बताई उस पर आपके विचार क्या है, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।